इन देगलं में फिर से अपका एकबर स्वागत ही ये वीडियो बिसी सुरुप से साथवे चरण से संबंधित है आज यानी चार फरवडी 2023 को बिभीन निउस्पेपर में साथवे चरण से संबंधित जो अपटेट है सभी लेकर आए ताकि कोई भी पॉइंट छुटे नहीं पूरा लाज तक हमारे साथ बने रहीएगा चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को सबसे पहले जो निउस हम आपको दिखा रहे है निउस्पेपर का कटिंग ये आज निउस्पेपर का है इसमें हेडिंग देखा जाए तो बनाया गया है सुबह में आयोक से होगी सिक्ष क की निकती बहुत सारी चीजे है इसका पहला पेज ये है इसके बाद दूसरा पेज ये है तीसरा पेज ये है इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो दूसरा जो है ये दैनिक जागरन का है सारा चीज का निचोण ही आपको हम बताएंगे इसके बाद जो है वो है आपका दैनिक भास करका इसे हम पहले पढ़ेंगे इसके बाद जो है वो हिंदुस्तान नियूस पेपर का कटिंग है सभी में एक ही चीज है एक चीज पहले आपको किलियर कर दे किसी भी नियूस पेपर में ये चाज नहीं दिया गया है कि इस डेट को चाहिए इस कैबिनेट के बैठक में आपका मतलब फाइनल हो जाएगा नियूमाली बाहर आजाएगा लेकिन ऐसा लग रहा है पहले से भी शिक्षामंत्री जी दुआरा कहा गया है कि फरवरी में मिल जाएगा पूरा एक जूट रहिए एक मंच पे रहिए ज्यादा उल्टा सिधा मत लेके बस पोजिटिव रह जाएगा पूरा आपडेट जानेंगे फिलाल यहां से हम पढ़ते हैं अभी जो हुआ है जो पहले के वीडियो में भी हमने बताया है एक आवेदन होगा सारा चीज वही लगबग है और अर्थिस जीला में अब और्थिस जीला मतलब एक तरह से कहा जाए कि एक संस्था या किसी को भी एक दे दिया जाएगा जो इसको देखेगा एकायोग को दे दिया जाएगा जो इसको देखेगा 38 अस्तर पे देखेगा पहले क्या होता था कि 9222 नियोजनी काई यहां थी सबी जगे भटक भटक के आवेदन करना पड़ देता बहुत सारी चीज़े करना पड़ देता कभी ये कारे नहीं हुआ कभी वो कार नहीं हुआ फिलाल यहाँ पे सब हेडिंग पहले पढ़ते हैं 38 जिलो की 9222 नियोजे निकाईया अब हो जाएगी बेमतलग सिक्षकों का सीधा नियंतर सिक्षविवाक का होगा पंचायत और नगर निकायों का अधिकार खत्म यानि समाप्त जो भरती आने वाली है दो लाग से अधिक आने वाली है यह हेडिंग मनाया गया है दो लाग से अधिक सिक्षकों की भरती अब आयोग से नगर निकायस पंचायत से नहीं अब आयोग से होगा आयोग कोई भी हो सकता है इसमें लिखा भी गया पुरानी वेवस्ता खत्म होगी जिला ही सिख्षकों का कैडर होगा फरजी सर्टिफिकेट के आधार पर कई सिख्षकों के बहाल होनी के फजियत जिलरे सिख्षविवाग ने अब सिख्षकों की न्युक्ति की पूरी परकिरिया बदलने का नियुन किया है पहले यह निक्ति पंचायत और नगर निकायों की 9222 निकायों के माध्यम से होती थी लेकिन अब सिक्षकों की निक्ति आयोग BPSC, BSC या बिद्याले साया सेवा आयोग संभावित के माध्यम से होगी अब यह फिक्स नहीं हुआ कि किस आयोग के माध्यम से होगा या एक बोड बन जाएगा जो सारा चीज देखेगा को यह अभी फिक्स नहीं हुआ या थो BPSC को दे दिया जाएगा या किसी को दे दिया जाएगा जो पूरा हैंडल करेगा अच्छी चीज है इससे क्या होगा न पूरा देखेगा उसको वही कहा जा रहा है कि 48 जिला काई होगा अब इसमें एक चीज और यह निमाशाज सेब्सक पील देखेगा उसको वही कहा जाएगा 38 जिला कैडर होगा अब इसमें एक चीज और यहां निमाली के चोचा हो रही है तो निमाली के बार में एक चीज पहले भी हमने बता है फरसे बता देते हैं कि एक ही निमाली होगा सभी के लिए पहले क्या होता है कि इसके लिए एक निमाली प्रात्मी के लिए मादमी के लिए इसके लिए उसके लिए सभी के लिए लेकिन अब क्या किया गया है सभी निमाली को एक कर दिया गया एक ही निमाली देखने को आपको मिल सकता है इसके साथ ही आगे लिखा गया है सभी 38 जिलो में नियोजे निकाई होगी जिससे सिक्षकों के हस्तांतरन और सर्टिफिकेट के रख रखाओ की समस्या नहीं होगी सिक्षकों पर सिक्षविवाक का सीधा ने अंतरन होगा इस माह के अंतर तक नई निमाली को कैबिनेट से सविक्रिती मिलने के बाद बाहली पर करिया अगले दो से तीन माह में सुरू हो जाएगी एक चीज इन्होंने लिखा था जिसके कारण हम इसको लेके आया है डेट तो नहीं बताया गया कि कब होगा लेकिन इन्होंने किलियर यहां पर मिंसन कर दिया गया है कि इस माह के अंतर तक नई निमाली को कैबिनेट से सविक्रिती मिलने के बाद बाहली पर करिया अगले दो से तीन माह में सुरू हो जाएगी अच्छी चीज है कि इन्होंने जो लिखा है वो अच्छा है अच्छा क्या है कि इस माह के अंतर तक नई निमाली को कैबिनेट से सविक्रिती मिलने के बाद नई निमाली को सविक्रिती कब कहा जा रहा है इस माह के अंतर तक नहीं होना चाहिए यह जल्द होना चाहिए क्योंकि बाद में क्या होगा ना बजट सत्र हो एकर चले लेगा अब यह चीज अब यहां पे थोड़ा सा निगेटिव इधर उधर की बात कहेंगे यह भी तो हो सकता है अवियर्थियों के मन में तो यह भी डर होगा कि अगर आप इधर नहीं लेके अब यहां बजट में से खिकड़ लुकल सब्सक्राइब पूचितों सब्सक्राइब विशाब डिजा नहीं जान सर्थ इदिय के में घ्या सब्सक्राइब कर दिजिया कर दिजिया है और कमेशा विश्वास भी रहता है आपकी बातों पर जल्से जल्सल निमालेब इन्होंने अंतिम तक लिख दिया है इसलिए लिख दिया कि अंतिम तक निश्यतुरुप से मिल जाना चाहिए आपको नहीं निमाली इसके बाद जो है इसके बाद इन्होंने लिखा है कि जब बहाली कब होगी बहाली के लिए इन्होंने लिखा है कि बहाली परक्रिया नोटि पूजेटिव हम क्यों है यहां पर पूजेटिव यह होना चाहिए कि नहीं निमाली आ गया फरवरी में आ गया मार्च के हर हालत में आपका बाहली पर करें स्टार्ट हो जाना चाहिए यहां पर पेंच क्या है कि अमरित का घड़ा पिया हुआ जो बैठा है छट्ठा चरन उस गया से नया बहाना इनके पास होगा तो मेरे गया से इस संदर्ब को सुचते हुए इन्होंने लिखा है कि लिए इसलिए इन्होंने लिखा है तो फिलाल इन्होंने लिखा है कि अगले 2-3 वाह में शुरू हो जाएगी L 지난 आ आप एक जुट रहेंगे इक मंच पे रहेंगे आपकी जो मांग है, वो मांग होती रहनी जागी है जो आपने किया है कि हम ये करेंगे कुछ सारा चीज अगर आपने meantip बनाया है कि एक जू ठोके एक मंच प्याके सभी को, तो एक ही रहना चीजिए अब इदर उधर की नहीं, जो आपने ठाना है ठानके रखिए, अगर नहीं होता है तो आप fight करने के लिए भी, हम नहीं कह रहे हैं कोई भी इंसान अपना हक के लिए लड़ता है अगर उसे वो चीज नहीं मिलता है, एक रोटी रखा हुआ है रोटी अगर आपको खाना है तो क्या कीजिएगा, यहाँ पे अगर आपको तेजी से भूक लगा तो आपको छिणना ही पड़तेगा चाहे नियोजों नहीं काई को ही ले लिए आपको क्या करना पड़ता हूँ वहाँ पे मेरिट के अस्तर पर वहाँ पे fight करना पड़ता है कि मेरिट अपका बन जा है, तब होगा मेरिट का भी चर्चा है इसमें इसलिए हमने इसको रखा है तो यहाँ फिलाल यही कहेंगे कि आप लोग एक जूट रहिएगा, एक मंच पे रहिएगा किसी को अपसद नहीं क्योंकि सुक्षकों का एक मरियादा होता है, उनका भासा भी होना चाहे है उसी तरीके का, अग कोई भी इधर उदर नहीं कि निमाली लेके क्या करेंगे, यह क्या करेंगे बई एक की बार हम बता दे कि सातवा चरण जो एस्टर 2019 के व्यरती हैं, बहुत मुश्किल से माने थे हैं, कह रहे थे डिरेक्टे कि हमको निवक्ति पत्र दे दो, मेरे मेरिट बन गया है यही कहते भी हैं, आज के टिट में भी देखिए हर चीज का हर स्टेप बाई स्टेप हर का कारे होता है, सभी चीज का क्या होता है, कारे होता है, धिरे धिरे स्टेप बाई स्टेप इसी तरीके से हर कारे के लिए सबसे पहले आपको निमाली के बाद कीजिए जल से जल इसे ले लिए उसके कीजिए क्योंकि सातों जो चरण होगा वो निमाली पर भी बेस्ट होगा चलिए इधर-दर की बाते से अच्छा है इससे देखा जाएगी सबसे पहले हाई स्कूलों में 1.22 लाग सिक्षकों की न्युक्ति होगी फिर प्रारंबे के स्कूलों में 80,27 सिक्षकों की बाहली होगी सिक्षविवाग का लक्ष है कि 2023-24 में सिक्षकों के रिक्तपदों पर बाहरी कर ली जाए बहुत अच्छी बात है 2023-24 में ही नहीं इन्हें क्या करना चाहिए जून से पहले तक सिक्षकों की भरति बाहली प्रकरिया microbes से पहले तक कर ले नहीं हिए गर्म की छुट्टी से पहले गर्मी की छुट्टी तक कर लेना चाहिए क्योंकि जब यह सिक्षक भर्वाले प्रेमरी वाले जब जायेंगे ने da yo सिक्षक मिल जाएंगे उस समय भी एक देखा जाता है कि बच्चे जो होते नए स्टेप में नए सेशन की तरह वो आते हैं तो उस समय तक निश्चित रूप से कर लें पूरा प्रक्रिया कर लें क्योंकि जैसे यह प्रक्रिया अगर स्टार्ट करते हैं होने में देरी नहीं ल लेकिन इन्हें करना चाहिए कि जून से पहले तक सारा स्टेप पूरा कर लेना चाहिए क्योंकि यह जो कारे है वो तेजी से भी होगा एक ही आविदन करना सारा चीज है और आपके सिक्षविवाग के हाथ में 38 सारा कोई भी कारे होगा बस 38 जगह फोन लाया कार खत्म ऐसे तो यहां देखा जाया लेकिन इन्होंने लक्ष रखा है 23 चोविश रखा है लेकिन 23 के अंदर वैसे शिक्षा मंतरी जी का भी काना है 23 के अंदर ही कर देंगे नए सेसन में चात्रों को अगर शिक्षक मिल जाए इससे अच्छी बात क्या हो सकती है तो हम भी मानेंगे कि ए इदर उदर वरला फाइट होने लगता लिए फिलाल इसमें जो लिखा गया वो हम आपको बता देते हैं बीटेट सीटेट और एस्टेटी के रिजल्ट में मिले अंको के अधार पर 60 परतिसत का वेटेश की बात कहा गया सैक्षडिक और सैक्षडिक योगता मैटिक से PG डिल और चीज लगाया है यहाँ पर अंतिम तोर पर संबंदित आयोग दोरा विभा के परामर्स से वेटेश का अंक निरधारित होगा इसका मतलब यह एक चीज और यहाँ पर इंक्लूड कर दें इंक्लूड क्या कर दें कि जो यह निक्ति का पैमाना होगा यह जो आपका निमाली में ही रहता है याद रखिएगा किस में रहता है यह निमाली में ही रहता है यह से पहले का निमाली आप देखिएगा बखहुबी 2020 का देख लिजए लास्ट वाला देख लीजे, पहले का छोड़ दे, 2020 में भी लिखा हुआ कि कैसे आपका मेरीड बनेगा, उसी तरीके से हम आपको final अभी फिरसे कर दें, कि जब भी निमाली आएगा तो ये नियुक्ति कैसे होगा, कैसे उसका वेटेज बनेगा, किस तरीके से मेधा अंग बन क्या आहरता है उनके पासे क्या योगिता चीज ये रहेगा, मतलक कौन अप्लाई खरेंगे असनातिक का ठोड़ा सα होगा पूरा होगा पूरा होगा बभू अभी तक जो भी हुआ uh पूरा लेकर हुआ आपका पूरा साथ मैww यह थी पहले हूट्पूर शो। पहले भी आपका नमल में रहते हैं उसमें हस्थांत्रा नौकाइज दो पूरा नियम कानून सारा चीज उसमें रहेगा, इसमें यह नहीं रहेगा, कि मेबी यह हो भी जकता है, लेकि मेरे ख्याल से नहीं हो सकता है, वो क्या कि इतना सीटेट में होगा अंग तो आप अपलाई करेंगे, इतना सीटेट में होगा अंग तो अपलाई करेंगे, यह पह किजिए गलास्ट में हिंदी क्लब लिएगा उससे समंदित वीडियो मिल जाएगा वही सारी चीज रहेंगे फिलाल यहां पर जो संसे बरा है वह अभी रहेगा इस पर हम अपने तर्प से कुछ कहने वाले नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा इधर उदर होने लगता है फिल स्कूल आवांटित कौन करेगा यह करेंगे सिख्षागा एक चीज यह भी पढ़ लिए कि सिख्षकों की बहाली पंचायत और नगर निकाय नहीं बिल्क आयोग के माध्यम से होगी ओनलाइन एक ही आवेदन देना होगा आवेदन के आवेदन में दिये गए विकल्क के अंस सिख्षमंत्र जी का काना पहले भी आप देखे आयोग से कब कब भरती हुआ था को 1994 में 1999 में 2010 में हुआ था तो यहां पर जो चीजे हैं अच्छे इसमें और चीजे हैं वो बात कर लेते हैं रिक्ति के बारे में फिर और नीश पेपर में पढ़ेंगे तो यह होगा यह हम न सिर्षत यह चाचट अवयरती जो है वह मतलब जो ओरीजनल है जो मतलब उसकी अहरता रकते हैं वह बाहर है जो नहीं रखते हैं वह उनका हो गया इसमें हटाए जा रहे है यह मानते नहीं है इसको पकड़के ना देखे सबसे पहले बिभाग को एक कारी क्या करना चीए एक पोटल बनाना चाहिए जहां सीटेट का पूरा विपसाइट का लिंग साथ में एस्टेट का और साथ में बीटेट का जिसकी बाली हो रही है उसका एक पोटल बना देना चाहिए कि यहां आपणा रॉल मच डालिए और यही मेरी ही प्रॉल्ड़िंस कर लिए कि आप पास हैं या नहीं पासLike सक्त हिदायत होना चाहिए कि जब भीं से पहले पहले ज़ो भी जब भी आप करें को वहाँ पे आप सर्च कर लिजे सर्च करने के बाद अगर आप वहाँ पे कॉलिफाइड आपका डिटेल्स दिखा रहा है तब ही अपलाई करें ने तो कॉंसलिंग में आप पहुंच गए या तो पहले ही छाट के आप अलग कर लिजे ने तो कॉंसलिंग पहुंचते तुरंत बेज देजे जेल उसको इधर यह प्रॉब्लम बहुत बड़ा है और यह जो जैनुवीन बच्चे है वो छट जाते और यह लोग हो जाते हैं इन लोगों समझ में नहीं आता है तो पहले तो वेब साइट पर इनका टोटल जब भी कॉंसलिंग से पहले मेधा सुची बनाने से डेटा भेरिफाई होना चाहिए उसके बाद उसका मेधा सुची बनना चाहिए विभाग कर ले अगर अव्यार्थी आते हैं तो समझेए कि जेल बेज चीजे बिभागी कर ले तो अच्छा है नहीं कि यह तो मानते नहीं है फिलाल यहां पर रिक्ति के बारे में हम बात क रिक्ती जो है ूच माद्मिक कच्छा 119 बारे में कितना है तो यह देख लीजेगा यह उच्छ माद्मिक 111 बारे में बहुत ज्याद में बहुत सीट चाहते हैं लातना कि खो दीर हरह्थी नहीं सब्याज़िपर हैं बभर यहां कि गधाय होने शीजेग्यों स्कूल है ज देखेंगे अब यहां पर देखा जाए तो यहां पर देखिएगा को यह वाला सारा चीज वही प्रोसे से इसमें एक चीज जो हम ढूंड रहे हैं वो मिलने विसे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं अच्या इसमें यह भी पढ़ लिए पहले की निमाली में अभिसेश जिक्शक तता प्रोकसाला साहैकों के न्यूक्ति का प्रवधान नहीं ता नई quarter निमाली में ने और इसमें जो है प्रोग साला साहाइक वगरे को ट्रेनिंग जरूर देना चाहिए, क्योंकि जो हमारा सुरू से अस्तर है, ट्रेनिंग क्यों? ट्रेनिंग या वीडियोज उन लोग को एक तरसा उपलब्द जरूर कराना चाहिए, कि ये ये होता है, ये सारे चाहिए, वीडियोज या ट्रेनिंग जरूर दे देना चाहिए, वो पूरा डिटेल्स में, यानि प्रक्टिकल रूप से वो कर रहे हैं, अब ये सिख्षक जो हमने ज्यादा ध्यान नहीं दिया, प्रुक्साला वेगरे पे, अब ये अगर वो टेंड होके, और सारा एक्जेक्ट वईचेस वीडियोज वेगरे देखके, प्रते एक दिन वो कराते हैं, और प्राक्टिकल रूप से कराते हैं, तो बच्चे का अस्तर जो होगा, प्रादिकार का गठन होगा, ये सारे चीज लिखे गया है, और जहांपे, फिर से हम यहां से पढ़ लेते हैं, बिहार पंचायत प्रारंबिक बिद्धालय सेवा निमाली थी नई निमाली में केवल एक प्रधान होगा जो सभी परकार के सिख्षकों पर लाग होगा यानि प्रारंबिक शिक्षकों से लेकर उंच मादमी तक के शिक्षकों को पुस्तकालय अधक्षकों पुर्गसालय सहायकों अंदेशकों की निउक्ति के लिए एक ही निमाली होगी नई निउक्ति निमाली के तहट सैक्षडिक प्रसासन से पारदर्सी बनाने युम सिक्षक पुस्तकालय दक्ष पुरुगसाला सायक अंदेशकों के सेवा समंदित बिश्यू तथा यथा ओकास सवकृति वेतन बुक्तान वेतन बृधि प्रुनत्ति युम अन्य मामलों के त पढ़ेंगे यहां पर तो एक वेब पॉर्टल बनेगा जो सिक्षकों का सेवा इतोयास होगा सारा चीज उनका डीटेल्स होगा तो यह अच्छी चीज है यहां पर भी आप उनके बारे में पूरा चीज देख सकते हैं यह है यह सारा चीज को मांगना नहीं पड़ेगा सार वर्ष सिक्षकों के नियुक्ति का होगा सातवे चरण के नियुक्ति परकरिया को लेकर नहीं निमाली बनाई जारी है किंद्रकित का ओनलाइन आवेधन के बेवस्ता की जारी है व्यारतियों को केवल एक आवेधन देना होगा और उनकी मिनदवारी उनकी दिये गए विकल परक्रिया को और यहां से थोड़ा सा इसको पढ़ लेते हैं। परक्रिया को और यहां से थोड़ा से थोड़ा से थोड़ा से दिया गया है। पत्रता परिक्षा के प्राप्त अंकों के वेटेस के धर पे बनती थी नहीं निमाली में भी लगबग यहीं बेउस्ता बनी रहीं और मेधा अंग के अधर पे आयोग मेधा शुची बनाएगा। तो इस पे हम कुछ नहीं काना चाहिए जो करना है किजिए जल से जल निमाली दीजिए क्योंकि यहां सुक्षक पत्रिता परिक्षा आपका जूट रहा है और यहां पे जो है और एक आवेदन होगा सारा चीज इसके बारे में तो हमने बदा दिया है इसे थोड़ा सा पढ़ लिए निमालिधी यहां पे निउजर निकाईयों का निकाईयों का निकाईयों के तहत इतना निउजर निकाईयों वेगरे करना चाहता था ये सारे चीज़ हैं कुछ खास नहीं हमें दिख रहा है भी क्यों पढ़ी जरूरत हमें पता है कि पहले क्या था अभी चलिए ये हो गया ये पढ़ लिया हमने अब ये बची गया आपका आज निउस्पेपर आज निउस्पेपर का जो मुख के जाएगे केंद्र कृत ओनलाइन आवेदन लेने की होगी बेवस्ता नियोजनी काईयों कि संख्या इतना से इतना होगी यांगी 38 हो जाएगी अब विचेश्च को प्रक्साला साहे को अंदेश्को के निउक्ति के भी प्रधान होगे कि कैसे उनकी बाली होगी क्या-क्या हो आपको बता दो कि न्युक्ति नियुक्ति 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 के बारे में देख लेए कर प्रारंबिक तक की सिख्ष को पुष्त पुरानी नियमाली में स्थानी समिति बनाया जाता था पुरानी नियमाली से कोई मतलब नहीं चलिए नहीं होगा तो एक अलग से आपको साम तक वीडियो देनी की कुशिस किया जाएगा और कोई भी तुरुटी वेगरे मेरे ख्याल से इसमें नहीं होगा पर दर्सी तरीके से होगा आवदिको को किवल एक आवेदन देना होगा उनकी उमिद्वारी के दियेगे विकल्पों के अंसार सभी जगा होगी इन्होंने एक सब्द लगाया सभी जगा होगी इससे आवदिको के धन एंस्राम की बचत होगी विभाग अस्तर पे नई निमाली को अंतिरुप दिया जा रहा कैबनेट की जल्दी कैबनेट से मंजोरी कराकर बिग्यापन प्रकासित किया जाएगा सिक्षा मंत्री ने पूर फ्रेसर चुन्षेकर ने बताया कि हमारी कोशिस है कि मुकरी तथा उपमुकमत्रिक निर्दोस्य का उनसार बिहार में बिहार के यहाओं को अधिक से अधिक सरकारी नौकरी दी जाए बहुत अची चीज़ है अब यहाँ पर देखिए जो बिकल्प की बात कर रहे थे कुछ चूट रहे है यहाँ पर है आवदको को केवल एक आवेतन देन हो का उनकी उमिद्वारी उनके दिये के विकल्प के अंसार सभी जेगा होगी और इसमें क्या होना चाहिए हम फिर से कह रहे हैं सिक्षववाग को इस तरीके से कार करना चाहिए जो सभी सब्ध है वो सबी इस तरह इस्तमाल करें कि करम के वो लगाने के लिए पूछा और जब merit list बने और उनका जिस जीले अस्तर पे उनका merit बन सकता है उसी जीले अस्तर पे उन्हें बेज दिया जाए जैसे हमने अपलाई किया पटना चपरा पटना एक नंबर चपरा दो नंबर और सिवांग तीन नंबर और मालीजे खगडिया हमने चार नंबर रखा इस तरी जो एसा तो नहीं है जो एस्टेट पास नहीं है अगर एस्टेट में जरूर देख ले कि पास कौन नहीं है उसको reject list एक बार जारी करते रिजेक्ट लिस्ट जारी करने के बाद वो क्या करे जब मेधा बना है तो जिस जीले के मेधा के अंतरगत जैसे पटना का merit list देखा कि हाँ यह आपका 70 पर फूल हो गिया तो उसका अगर 69 है को 70 के बाद जिसका जहां उसका बन रहा है कम वाला बन रहा है वहाँ बेज दिया जा है तो कि अधिकतर क्या रजदानी में जाना चाहते है आप भी जाना चाहते हैं तो इस तरीके से merit बनाए कि वो बच्चा छूटे अगर नहीं हो तो last में जो सबसे last में और तीसवा सेलेक्ट किया होगा उस जिले में चले जाए सबसे कम है माली जे किसी का 50 है सबसे कम है को वहाँ पर वो चला जाए और उसमें भी जब यह merit वेगरे बन जाएगा जब counseling वेगरे document वेगरे जाच वेगरे होगा तो उसमें भ पाँच या दस जितना देना हो एक आवेदन ले ले चाहिए ओनलाइन ले ले चाहिए जैसे भी वही पर तुरंट कर दिया जाएगे हाँ आपको यहाँ यहाँ यही स्कूल चुना गया अब इसमें अत्रिक्त यह है अब इसमें से किसी स्कूल में आप जाना चाहते है तो यह अच्छी चीज हो जाएगे और अच्छा स्टेवल तरीके से हो जाएगा कोई भी मतलब सिक्षक अवियरती चूटेगा नहीं अगर इस तरीके से कार्य होता है तो और रही बात को त्रूटी वेगर नहीं होगा मुझे तनी लग रहा का अब इधर उधर कुछ इधर वोडियों के साथ तब तक देखते रही है बने रही है हिंदी क्लब पे धन्यवाद बाबाए सब्सक्राइब कीजे हिंदी क्लब को दबाएए इस बेल आइकोन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले शेयर करें अपनी दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाब उठा सकें ये सब बिलकुल फ्री है यिल्म कीजे है